दोस्तों, कई बार मेरे पास कई लोगों के comment आते हैं कि जब भी मैं सर आईबीपीएस का फॉर्म खुद भरने का ट्राई करता हूँ तो कभी मेरे Photo अपलोड नहीं होते, कभी Sign अपलोड नहीं होते, कभी Declaration अपलोड नहीं होता, तो कभी Thumb इंप्रेशन अपलोड नहीं होता। तो मैं ऐसा क्या करूँ कि मेरे डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाए और मेरा फॉर्म सबमिट हो जाए। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी बारे में बात करूँगा और बताऊँगा आपको, चाहे आप मोबाइल से डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हो, चाहे आप पीसी से अपलोड कर रहे हो, मैं दोनों तरीके आपको बताऊँगा कैसे आप मोबाइल और पीसी की मदद से डॉक्यूमेंट को बड़े आराम से अपलोड कर पाएंगे आईबीपीएस के फॉर्म में। और सिर्फ आईबीपीएस के फॉर्म में ही नहीं, आप चाहे कोई भी फॉर्म भर रहे हो, आप मेरे बताए हुए इस तरीके से बड़े ही आराम से उसके डॉक्यूमेंट को अपलोड कर पाएंगे। तो भैया चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। लेकिन अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे भी मेरी ऐसी वीडियोज़ को देखने के लिए। तो फटाफट चलते हैं स्क्रीन पर। सबसे पहले तो ये मेरे पास Photo है जो मुझे अपलोड करना है, और ये मेरे पास Declaration है, Sign वगैरह है, इसमें से मैं जो चाहे क्रॉप कर सकता हूँ, वो मेरी मर्जी है, ठीक है। मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा कैसे आपको इसको साइज सेट करना है, कैसे आप इसके इमेज वगैरह का पिक्सल्स वगैरह सेट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको पीसी से बताता हूँ कि आप अगर पीसी चला रहे हैं या लैपटॉप चला रहे हैं तो उससे आपको साइज कैसे सेट करना है। सबसे पहले तो आपको अपने पीसी में रायोट नाम का ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है। पीसी या लैपटॉप जो कुछ भी आप चला रहे हो, इसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहाँ से आप डायरेक्ट इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। ये फ्री वर्जन सॉफ्टवेयर है, मतलब इसका कोई चार्ज नहीं करता, ना इस पर कोई ऐड वगैरह आते हैं। तो आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके रखें अपने पीसी में, अगर आप फॉर्म का काम करते हो या फिर अपने खुद के फॉर्म भरना चाहते हो कोई भी। तो मेरे पास ये इमेज है, इसका मुझे साइज सेट करना है। मतलब ये तीस के बी की इमेज है, लेकिन मुझसे जो फॉर्म भरना है आईबीपीएस का, उसमें तो तीस के बी की मांगी जा रही है मैक्सिमम। ये इमेज भी मेरे पास तीस के बी की ही है, लेकिन मान लीजिए मैं कोई ऐसा फॉर्म भर रहा हूँ जिसमें मेरी इमेज बीस के बी की मांगी जा रही है, दस से बीस के बी के बीच में, ठीक है। तो मैं इस Photo को यहाँ पर इंसर्ट करूँगा और यहाँ पर अट्ठाईस के बी दिखा रहा है मुझे इसका जो एक्चुअल साइज है। तो आईबीपीएस में तो मैं डायरेक्ट लगा सकता हूँ, ये मैंने आईबीपीएस के लिए ही बनाई थी Photo इसी सॉफ्टवेयर से, ठीक है। अब मुझे इसका साइज कम करना है दस से बीस के बी के बीच में, अट्ठाईस के बी का साइज है, यहाँ पर आपको दिख रहा है बारह के बी का, तो ये मैं कर सकता हूँ। और मुझे इसका साइज और बढ़ाना है तो मैं इसको और आगे खिसका दूंगा, तो ये सत्रह के बी का साइज हो गया, अठारह के बी का साइज हो गया। अब मान लीजिए पच्चीस के बी का साइज मुझसे मांगा जा रहा है तो मैं पच्चीस तक लेके आ जाऊँगा। यहाँ जितना भी मुझसे साइज मांगा जा रहा है किसी भी फॉर्म में, तो मैं इस सॉफ्टवेयर से बड़े ही आराम से उसका साइज सेट कर सकता हूँ। Photo या डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट जो अपलोड हो रहे हैं उसका साइज बड़े ही आराम से सेट कर सकता हूँ इस सॉफ्टवेयर की मदद से। और उसके बाद मैं, जैसे मैंने इसका साइज पच्चीस के बी कर लिया, मैं इसको सेव कर लेता हूँ। तो सेव पर क्लिक कर देते हैं। अब ये बोल रहा है रिप्लेस करना है आपको पुरानी वाली फाइल, तो रिप्लेस कर देते हैं। अब ये पुरानी जो Photo थी अट्ठाईस के बी की, वो पच्चीस के बी की हो गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ डायरेक्ट, ये यहाँ पर इसका साइज दिख रहा है। तो पहले ये अट्ठाईस के बी की थी, अब वो पच्चीस के बी की हो गई है। ऐसे ही आप अपने Declaration वगैरह जो आपने निकाल के रखे हुए हैं, इसका साइज सेट कर सकते हैं। तो आप जैसे अगर मोबाइल से कर रहे हो तो आपको क्या करना है, अब मोबाइल में तो ये वाला सॉफ्टवेयर चलता नहीं है, तो मोबाइल में आप क्या करेंगे, जैसे मैंने ये मान लो ये मैंने डॉक्यूमेंट स्कैन करके रखे, अब मैं मोबाइल से इसको क्रॉप कर सकता हूँ। क्रॉप का तो ऑप्शन आपको मोबाइल में दिख ही जाएगा, और मैं Sign को क्रॉप करके रख सकता हूँ। अब बस प्रॉब्लम आती है मुझे इसका साइज़ सेट करने की। तो मोबाइल में इसका साइज़ सेट करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल क्रोम को ओपन करना है, और यहाँ पर एक वेबसाइट आपको मिल जाएगी, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डायरेक्ट लिंक दे दूंगा उसकी।
इमेज ऑनलाइन कन्वर्ट नाम की। तो इस वेबसाइट को जब आप ओपन कर लेंगे, हो सकता है थोड़ा बहुत लोड होने में टाइम दे, और यहाँ पर जो एक्सटेंशन वगैरह का आता है उसको नो कर दें, हटा दें। अब यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा होगा आपको मोबाइल में भी ऐसी खुलेगी ये वेबसाइट। यहाँ पर चूज़ फाइल, जो आपको फाइल का साइज वगैरह सेट करना है उसको आप चूज़ करें यहाँ पर क्लिक करके। तो मान लीजिए मुझे इस फाइल का साइज सेट करना है। जो पिक्सल्स वगैरह केबी वगैरह रहते हैं, कोई भी Photo या इमेज जो आपको अपलोड करनी है, जब आप कोई भी फॉर्म भरते हैं तो उसके साइड में आपको लिखा मिल जाता है कि आपको इतने से इतने केबी के बीच में इस Photo का साइज होना चाहिए या इतने इतने पिक्सल के बीच में इस Photo का साइज होना चाहिए। तो आपने मान लीजिए इमेज को सेलेक्ट कर लिया और ओपन कर लेते हैं अपन। अब यहाँ पर थोड़ा अपलोडिंग का प्रोसेस होता है, जब वो फाइल अपलोड हो जाती है। अभी यहाँ पर आप क्वालिटी सेट कर सकते हैं इसकी, जैसे आपको Photo का साइज ज़्यादा चाहिए तो आप बेस्ट क्वालिटी कर सकते हैं, Photo का साइज थोड़ा कम चाहिए तो आप प्रीटी गुड कर सकते हैं। मिनिमम मतलब जो मिनिमम साइज चाहिए अगर आपको Photo का तो आप यहाँ से उसको मिनिमम कर सकते हैं, सबसे स्मॉलर साइज की आएगी Photo. उसके बाद अगर आपको पिक्सल सेट करना है, जैसे आप किसी किसी फॉर्म में देखते होंगे 140 बाई 140 पिक्सल्स की आपको Photo मांगी जा रही है या 300 बाई 300 पिक्सल्स की Photo मांगी जा रही है, तो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं 300 बाई 300, तो ऑटोमेटिक उस फाइल का साइज़ 300 बाई 300 हो जाएगा। अब अपन मान लीजिए इस आईपीएस के फॉर्म के लिए इसको सेट कर रहे थे तो फाइल का साइज़ हो रखा था ज़्यादा, अपन को चाहिए थी मान लीजिए Photo का साइज़ है चालीस के बी, अपन को चाहिए पच्चीस के बी, तो अपन इसे प्रीटी गुड या गुड कर सकते हैं, तो ये मिनिमम साइज़ की हो जाएगी, मतलब बीच में रहेगा इसका साइज़। तो आप स्टार्ट कन्वर्जन पे क्लिक कर देते हैं। अब मान लीजिए मैंने इसको पच्चीस के बी की अपलोड की है, अब ये इसको थोड़ा सा और कम कर देगा इसका साइज़, अब ये यहाँ पर अठारह के बी हो गई। अगर मान लीजिए आप चालीस के बी की इमेज अपलोड करते तो हो सकता है वो तीस ही के बी की रह जाती। तो आप इसी हिसाब से अपने मोबाइल से इसको अपलोड करके देख सकते हैं, इसका साइज़ को कन्वर्ट करके। Photo को डाउनलोड कर लेते हैं और ओपन करके देख लेते हैं। Photo पे ज़्यादा कोई क्लियरिटी का अंतर पड़ा नहीं है, हल्का फुल्का अंतर पड़ा हो तो पड़ा हो, वैसे कोई अंतर पड़ा नहीं है। तो Photo को आप अपलोड कर सकते हैं। ऐसे ही आप अलग अलग करके एक एक करके सभी डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट करके रख लें अपने मोबाइल में और बड़े ही आराम से किसी भी फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं। जरूरी नहीं है आप आईपीएस का फॉर्म ही भर रहे हो, आप किसी भी फॉर्म में डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी प्रोसेस आईपीएस में डॉक्यूमेंट कैसे आपको अपलोड करना है, कैसे उसके डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट करना है, उसको समझाने की। अगर आप कोई भी फॉर्म भर रहे हो और उसमें आपको समझ में नहीं आ रहा है कैसे आपको डॉक्यूमेंट कन्वर्ट करना है, तो आप मुझसे comment सेक्शन में comment करके पूछ सकते हैं, नहीं तो मेरे बताए हुए इस तरीके से भी आप डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको आईपीएस से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो मैंने अलग से पहले ही वीडियो बना दी है अपने चैनल पर, आप उन वीडियो को देख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।